आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, यदि नाइट्रोजन गैस N2 के दो सौ तिरानवे केल्विन पर जल में से प्रवाहित किया जाए तो एक लीटर जल में कितने मिली मोल N2 और विलेय होगी? N2 का आंशिक दाब दे रखा है यहाँ पे जीरो दशमलव नौ आठ सात बार तथा दो सौ तिरानवे केल्विन पर N2 के लिए हेनरी स्थिरांक K H का मान छिहत्तर दशमलव चार आठ बार है। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो दोस्तों हेनरी ने क्या दिया था? हेनरी एक ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने हमें दिया, बताया था कि गैसों की गैसों की जो हमारा द्रव है उसमें किस प्रकार गैस घुलती है और गैसों की द्रव में घुलनशीलता किस प्रकार दाब पर, गैस के दाब पर या गैस के किस प्रकार उस पर निर्भर करती है। ठीक है, तो उसी से संबंधित ये प्रश्न है, इसको हल करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हेनरी स्थिरांक जैसे के एच यहाँ पे दे रखा है, इसका मान हमें दिया है छिहत्तर दशमलव चार आठ बार। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों हमें दे रखा है जो नाइट्रोजन है इसका आंशिक दाब दे रखा है, आंशिक दाब P बराबर जीरो दशमलव नौ आठ सात बार। ठीक है, और हमें क्या बताना है दोस्तों, और जो हमारा जल है, जल कितना ले रहे हैं हम, एक लीटर ले रहे हैं। जल का आयतन हमें दे रखा है, आयतन B बराबर कितना, एक लीटर। तो अब हमें बताना है कि नाइट्रोजन गैस और अधिक कितनी घुल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे हेनरी ने जो नियम दिया था गैसों, किसी भी द्रव में गैस की घुलनशीलता के लिए जो नियम दिया था उसको लगा रहे हैं। उस नियम के अनुसार गैस का आंशिक दाब P बराबर होता है हेनरी स्थिरांक K H गुणा विलयन में जो भी हमारा जो भी गैस है उसका मोल प्रभाज X। ठीक है, ये हमने लगा दिया। तो यहाँ पे अब हम जो हमारी नाइट्रोजन गैस घोल रहे हैं उसका मोल प्रभाज ज्ञात कर सकते हैं। ये इस सूत्र से क्या हो जाएगा, P बटे के एच, एक्स बराबर P बटे के एच। अब सभी मान इस सूत्र में लगाएंगे तो P कितना है दोस्तों, जीरो दशमलव नौ आठ सात बटे इसको भाग कर देते हैं छिहत्तर दशमलव चार आठ से। ठीक है, तो यहाँ पे नाइट्रोजन का दोस्तों मोल प्रभाज x का मान आ रहा है हल करने पे जीरो दशमलव जीरो एक दो नौ। ठीक है, अब दोस्तों हम जल के मोलों की संख्या देखें एक लीटर, तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें आयतन तो हमें पता है कितना है, एक लीटर, और एक लीटर में दोस्तों अगर इसको सेंटीमीटर क्यूब में बदलें आयतन को तो ये हो जाएगा दस की घात तीन सेंटीमीटर क्यूब। और जो जल है हमारा इसका हम क्या करेंगे, अणुभार पहले ज्ञात करेंगे। तो जल का रासायनिक सूत्र होता है एच टू ओ, इसका अणुभार कैसे ज्ञात करेंगे, अणुभार एम बराबर दो गुणा हाइड्रोजन का परमाणु भार एक प्लस ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह। तो सोलह प्लस दो तो ये आ गया अट्ठारह ग्राम प्रति मोल। अब दोस्तों जल के मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे तो मोलों की संख्या कैसे ज्ञात करते हैं? ग्राम में भार बटे अणुभार, परंतु हमें ग्राम में भार नहीं दे रखा है, हमें दे रखा है विलयन का आयतन कितना दस मीटर क्यूब, दस की घात तीन सेंटीमीटर क्यूब। तो दोस्तों ग्राम में भार बराबर क्या होता है? आयतन गुणा घनत्व। अब चूँकि जो हमारा गैस है उसकी, उसका जो ग्राम में भार होगा वो तो दोस्तों बहुत ही नगण्य रहेगा, तो यानी जो विलयन है उसमें अधिकतर अधिकांशता जो हम मानेंगे वो हम मानेंगे कि विलयन जो है नाइट्रोजन का और जल का, उसमें मुख्य रूप से जल का भार ही हम उसको मान्यता देंगे जल के भार को, क्योंकि नाइट्रोजन गैसीय अवस्था में रहेगा तो इसका दोस्तों भार हम बहुत ही कम होगा जल की तुलना में, तो इसको नगण्य मान लेंगे। तो यानी जल का भार बराबर क्या आ जाएगा, भार जल का द्रव्यमान या W जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, आयतन गुणा घनत्व। आयतन दोस्तों कितना है, दस की घात तीन सेंटीमीटर क्यूब, और घनत्व होता है एक ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब जल का। तो यहाँ से दोस्तों हमें ग्राम में भार पता लग जाएगा, तो W बराबर क्या आ जाएगा, हजार ग्राम। तो अब यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, हजार बटे जो जल है इसका अणुभार कितना है, अट्ठारह। तो इससे हल करेंगे तो मोलों की संख्या आ जाएगी, जल के मोलों की संख्या n बराबर, तो जल के मोल आ जाएँगे दोस्तों यहाँ पे पचपन दशमलव पाँच मोल। ठीक है, तो जल के मोलों की संख्या हमने ज्ञात कर ली, और हमें मोल प्रभाज जो मोल प्रभाज था x किसका, जो हमारा नाइट्रोजन है इसका मोल प्रभाज दे रखा हमें जीरो दशमलव जीरो एक दो नौ, ठीक है, विलयन में। तो अब दोस्तों यहाँ पे इसको हल करेंगे तो यहाँ से हमें नाइट्रोजन के मोलों की संख्या प्राप्त। तो नाइट्रोजन का मोल प्रभाज दोस्तों x, ये कैसे ज्ञात करा होगा हमने, नाइट्रोजन के मोलों की संख्या N1 बटे जल के मोलों की संख्या n प्लस नाइट्रोजन के मोलों की संख्या N1। इस इस सूत्र में दोस्तों यहाँ पे N1 जो है ये क्या है, जो नाइट्रोजन गैस जो कि विलयन, जो हमारे विलयन में घुल चुकी है उसके मोलों की संख्या है। तो हमने बताया था चूंकि नाइट्रोजन एक गैस है तो इसके जो घुले हुए मोलों की संख्या है जल जल के मोलों की तुलना में बहुत ही कम होगी, अर्थात जल की N1 का मान जो है विलयन में बहुत ही कम होगा N की तुलना में। तो इस वजह से दोस्तों यहाँ पे हर में जो है N1 को हम हटा सकते हैं, N1 को अमान्य कर सकते हैं या इसका मान अमान्य मान लेंगे। ठीक है, तो इस यहाँ से दोस्तों समीकरण बन जाएगा N1 बटे पचपन दशमलव पाँच। तो यहाँ से दोस्तों N1 का मान हम ज्ञात करेंगे, ये आ जाएगा पचपन दशमलव पाँच गुणा जीरो दशमलव जीरो एक दो नौ। और ये दोस्तों क्या है, नाइट्रोजन के मोलों की संख्या है। क्योंकि हमें मिली मोल ज्ञात करने हैं तो मिली मोल कैसे ज्ञात करेंगे, हजार से इसमें गुणा कर देंगे बस। तो मिली मोल की यहाँ पे दोस्तों मोलों की संख्या n बराबर आ रही है जीरो दशमलव सात एक पाँच नौ। अब अगर दोस्तों ये तो हो गए मोल, चूँकि हमसे प्रश्न में कह रहा है मिली मोल, तो मिली मोलों की संख्या एन वन डैश ये हम ज्ञात करेंगे। तो क्या करेंगे, इसमें हज़ार से मिली मोलों की संख्या ज्ञात कर रहे हैं, तो इसको एन वन बराबर मिली मोलों की संख्या इसमें हज़ार से क्या करें, गुणा कर दें, जीरो दशमलव सात एक पाँच नौ गुणा हज़ार, तो ये मिली मोल हो जाएगा। तो मिली मोलों की संख्या एन वन का मान क्या आ जाएगा, हज़ार से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा सात एक दो तीन, सात सौ पंद्रह दशमलव नौ मिली मोल, मिली मोल। ठीक है, यही हमारे प्रश्न का उत्तर है, सात सौ पंद्रह दशमलव दशमलव नौ मिली मोल। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा ये। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।